हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे साथ अलग अलग तरे के चिले यह साथ अलग अलग तरे के चिले आप रोज नाश्ते में कुछ अलग डिफरेंट टाइप को चिला बनातर खा सकते हैं फिर बच्चों के टिफिन में भी रोच अलग अलग तरह के पॉस्टिक चिले बना कर उन्हें दे सकते हैं तो सबसे पहले हम बनाएंगी पालक का चिला सबसे पहले हम पालक को अच्छे से दोके इसे हलका से उबाल लेंगे हमें इतना ही उबालना है कि इसके पत्ते हैं थोड़ से सॉफ्ट हो जाए तो यह कटोई मैंने पालक लिया है क्योंकि मैं यहां पे सिर्फ एक ही चिला बनाओंगी क्योंकि हमें यहां अलग अलग तरह के चिले बनाने हैं इसलिए मैं यह पालक का एक ही चिला बनाओंगी इस पिसने के लिए साथ ही मैं इसमें डाल रही हूं टमाटर यह दो पीस टमाटर से थोड़ी से हरे मिर्च में इसमें डाल रही हूं थोड़ा सा हरा धनिया इसके साथ ही थोड़ा सा नई इसमें अध्रब डाल रही हूं साथ ही थोड़ा सा काले मिर्च पाउडर हाफ टेवल स्पून डालमिश पाउडर हाफ टेवल स्पून अमचूद पाउडर और हाफ टेवल स्पून नमक इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूं एक चमच के करी प्याच अब हम इसमें डालेंगे ये डेल चमच बेशन इन सब चीजों को डालने के वाद हम इसे पेस्ट कर इसका एक पेस्ट तयार कर लेंगी यह हमारा पालक का बैटर हेज़़दम रैड है चिरे बनाने के लिए अगर इसे पीसर में कोई दिक्कत होती है तो आप इसमें एक चमच बेशन या फिर एक बैड इसमें एड तकी इसे पीस सकते हैं तो चलिए हम हमारा चिला बनाने स्टार्ट करते हैं यह मैंने तावड़े को गैस पर रख दिया है पहले से और इसे ओएल लगा के इस तरह से क्रीज कर दिया है अब मैं इस पर हमारा बैटर डालूँगी इस तरह से आपको इसके शेलाना है चारत रख इसमें ऑईल के जिगे बटर का भी यूज कर सकती है अगर आप बच्चों के टिफिन के लिए इसे बना रही है तो आप इसे बटर में बनाएं कि जैसे एक तरह से से जाता है मैं इसे फिलिप करके दूसरी तरह से से भूगी हमारा चिला एक तरह से बीड़ कुछ चुका है यह देखिए आप अब हम इसे फिलिप कर देंगे देखें, दोने तरफ से अच्छे से जिताएं, अब ये खाने की ने इक्टम ड्याड़ी है, अब हम हमारा दूसरा चिला बनाना स्टार्ट करते हैं, Friends हम हमारा दूसरा चिला बनाना श्टार्ट करते हैं दूसरा चिला हम ये आलु से बनाएंगे मैंने ये आलु को कीस कर इसे अच्छे से धोलिया है ताकि इसका सारा श्टार्स चिंद कर जाए तो अब हम इसे चिला बनाएंगे मैंने एक बाउल में किसी भी यालू डाली हैं यह इसमें देट चमज की करीट टमाटर एक चमज प्याज थोड़ी सी हारिमेज 1.5 टेविल स्पून लालमिर्स पाउडर 1.5 टेविल स्पून नमाग 1.4 टेविल पाउडर 1.4 टेविल स्पून अमचुई पाउडर और 1.4 टेविल पाउडर अब इसमें डालेंगी दो चमज बेसन अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी याड़ करते वे इसका टेस्ट बना लेंगी तो एक दब राड़ी है यह मैंने पैन तो पहले ही तेल लगा की इसी ग्रीस कर दिया है अमने हमारे बैटर इसके डालेंगी इस तरह से आपको फेराते वह से डालना है फ्रेंट्स हम मीडियम फ्लेम पर ही हमारे चिले को सेखेंगे यह मैं उपर से इस पर ओली स्प्रिंकल कर लेंगे जैसे यह नीचे से सिखेगा इसका कलर चेंज हो जाएगा तो पांदस मिनिट बाद हम इसे नीचे से जैक करेंगे कि यह सिखा है या नहीं लीजए फ्राइंट्स एक तरफ से हमारा चिला चिले हुए के आप देख सकते हैं इसवा चेंज हो गया आर बने कर दम रॉड Ira your video हिए यह लिची फ्रैंट में मारा दूसरा चिणा अलु काrav लूपल ने रॉप इस नहीन में है अब हुम हमारा तीसरा चिला बिनाना स्टर करते हैं हम हमारा तीसरा चिला बिनाने स्टार्ट करता हैं तीसरा चिला हम बनाएंगी ये ब्रेड क्रम्प से ये ब्रेड को मैंने देखिए इस तरह से पीस लिया है अब हम इस ब्रेड से हमारा तीसरा चिला बनाना स्टार्ट करता है ये मैंने एक बॉल में ब्रेड क्रम्प्स डाल अब इसमें डालूंगी यह दो चमस दही साथ ही हमें इसमें डालेंगी थोड़े से प्याज थोड़े से टमाटर हरे मिर्ट हाफ टेबल इस्पूंड डाल मिर्ट पाउडर यह बन फोट टेबल इस्पून नमाट में से ला दिए बन फोट टेबल इस्पून अमचूर पाउडर अब हम इन सब चीज़ों को पहले से मिक्स कर लेंगी इसकर से मिक्स करना है और बाद में मैं इसमें यह चमच बेसर आड़ कर रहे हूं इसके बाद में थोड़ा थोड़ा पानी डालता है इसका एक पेस्ट बनाना है यह आप देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करूँगी देखें हमारा फाइनली पेस्ट एकदम राड़ी है अब हमारा गयाड का चिला बनाना स्टार्ट करते हैं ब्रैड का चिला बनाना स्टार्ट करते हैं जैसे ही चिला सिखेगा इसका उपड़ से कलर चेंज हो जाएं हमारा चिला एक तरफ से शेख चुपा है हमें इसे फ्लिप करके दूसी तरफ से शेखते हूं कितना क्रिस्पी लग रहा है हमारा चिला फ्रैंड्स दूसरी साइट से भी हमारा चिला सिखकर इगदम ड्राड़ी है हमें गैस को आफ कर दते हूं फ्रैंड्स अब हम हमारा चौथा चिला जो हम सूजी से बनाएंगे सूजी का चिला बनाना इस स्टार्ट करते हैं ये बॉल में मैंने एक सूजी ले दी है इसमें मैं रावनुगी थोड़ी सी हरी मिल्च थोड़ी सी टमाटा प्याज थोड़ा सा हरा धनिया यह बन फोट टेबल स्पून में चले मिल्च पाउडर ढालं है अब चुर्पाउडर थोड़ा सा मौनल और थोड़ा सा हल्दी हमच में लाल मीच नहीं डाल रहें क्योंकि हमें काले मिस बाग दिये अब पानी बिलाकर इसमें का अच्छा सा पेस्ट तयार कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी बिलाकर हमें इसका पेस्ट बढा लेंगे तो लीजी फ्रेंस हमारा चौथा जो चिला है सूजी का चिला उसका बैटर बिर्दम रेड़ी है अब हम हमारा चिला अबनाया स्टार्ट करते हैं हमारा पैनिंग कर दरम हो चुटा है इस तरह से नहीं बैटर इस भी डाल रही है हमारा चिला सिखना स्टार्ट हो चुगा है बागी चिलो की तरह यह मैज पर भी ऑईल स्प्रेंग कर दूंगी जैसे नीचे से सिखता है मैं इसे फ्लिप करके दूसरी साइट से सेखूंगी फ्रेंट्स हमारा चिला इक तरफ से सिख चुका है यह आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आए है कितने अच्छे से सिख चुका है यह मैं इसे दबाते हैं अच्छे से सिख लेंगे यह लिजी फ्रेंट्स हमारा चौथा चिला जो हमने सूची का बनाए वो भी सिख कर एक दम राड़ी है आप देख सकते हैं अब हमारा नेक्स चिला पांचवा चिला बनाना स्टार्ट करते हैं हम हमारा पांचवा चिला बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मुझाने लिया है यह बैसन यह आप देख सकते हैं यह थोड़ा सा बैसन में ने यह आ लिया है दो तेंग चमच हम इसमे डालूंगी हल्दी पाउडर हाफ टेवल स्पून लाल मिर्ज पाउडर हाफ टेवल स्पून अंत्री पाउडर हाफ टेवल स्पून नमाद थोड़े से पामाटर थोड़े से प्याज में इस विड़ागरें और थोड़े सी हर इनर्च साथ के में थोड़ा सा खराधनी डाल रही हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी में इसमें डाल रही हूँ यह ऑप्षिन है अब डालना चाहे है कि इसको डालना से हमाले चिला है उसकी खुश्वी बहुत अच्छी आएगी वो टेस्ट भी बहुत अच्छा होगा थोड़े हमारा चिलागा शिखना खर्ड में और सिंट दो से में पनने अहलोंak हमारा कमने उसके का ने में अच्छी जैसे ही शिखता है हम इसे फ्लिप करके दूसरी तरफ से शेखेंगे फ्रेंड्स हमारा चिला एक तरफ से शिख चुपा है हमें इसे फ्लिप करके हमारे चिले में कितना अच्छा कलर आया है फ्रेंस हमारा चिला एकदम रेडी है शिक के हम इसे फिलिप कर लाएंगे हमारा बेशन का क्रिस्पी चिला बनकर एकदम रेडी है आप देख सकते हैं अब हम हम ऊमारा नेक्स्ट छटा चिला बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स हम हमारा छटा चिला मूली से बनाएंगे तो मैंने इससे पहले कीज के रास लिया है यह आप देख सकते हैं इससे कीज के अच्छे से धो लिया है अब में इसमे डालेंगी दो चमिस के करीब आठा थोड़े से प्लाँज थोड़े से टमाटर काली मिर्स पाउडर अमचूर पाउडर बन फोर्ट टेबल स्पून नालमेट्स पाउडर थोड़े साहरा धनिया और यह एक चमच में डाल दूए उसमें पालप का पेस्ट अब हम जड़े से मैक्स कर लेंगी थोड़ा थोड़ा पाउड डालके इसका हमें पेस्ट बनाना है थोड़ाशा पानी में और अट करूए अब हम चिला बनने स्टार्ट करते हैं अब तक हम 5 तरह की चिले बना चुके हैं यह हमारा थटा चिला बनता है मूली का चिला पेना देंगे हमारा चिला सिखने स्टार्ट हो चुका है इस तरह से हमें प्रोइल लगाना है जैसे यह सिख जाता है हम इसे फ्लिप करकर दूसरी तरस सिखेंगे प्रेंट्स हमारा चिला एक तरफ से सिख चुपाए हमें इस तरह से प्राड़ देती हो इसे देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आया है प्रेंट्स हमारा चिला दूसरी साइट से भी एक डम जाड़ी है आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और कितने अच्छे से सिख चुपाएं तो मैं गेंस को आफ कर दूगी फ्रेंट्स हमारा मूली का चिला भी एक डम राड़ी है आप देख सकते हैं प्रंड्स हमारा छता चिल आ मूली कां चिल जो हमने बनाया है ये वह सकते हैं कितने अच्छी दरफ से बनाना अरप हम हमारा लास्ट फाइनल चिल ..पनाना करते हैं pharmaceutical लास्ट चिल 1967 बनाना के स्थाट करते हैं जो हम बनाएंगे मेठा चिला उसके लिए मैंने ये चार चमच के गरीब आता लिए है ये आप देख सकते हैं और ये दो चमच चीनी लिए है मैंने और ये आधे से थोड़ा कम पानी और ये इलाजी पाउडर तो पहले हम पानी और चीनी को घोल कर उबार लेंगे इसे इतना ही हुबाना है कि चीनी इसमें पूरी तरह से गुल जाए ये लिए फ्रेंट्स हमारा चीनी और पानी का घोल एकदम तयार है आप देख सकते हैं चीनी बिलकुर इसमें गुल चुकी है अम मैं इसमें या टराल के इसका पाइं देख बरालूगी इलाइची पाउडर इस तरह से अच्छे से मिक्स करना है इतना हमें इससे मिक्स करना है कि इसकी कोटिया मिट जाए एकदम मुझे इसमें थोड़ा प्रेट्स में इसमें थोड़ा सा आटा आधी चमच्कियों करें वाटा और मिक्स कर रहे हूं तुकि हमारा घूल काफी पतला हुचु करता अब देख सकते हैं कि इतना अच्छा पीस्ट हमारा बना है हमारा घूल एकदम रेड़ी है ना ही इसमें एक भी घुटलेया है अब हम हमारा मीठा चिला मनाना स्टार्ट करते हैं इस चिले को में घी में बनाऊंगी इसलिए में प्यां ओयल के जए घी लगा रहे हैं देख सकते हैं अब हमारा बैट इसमें इस तरह से फिरला दूंगी स्टार्ट हो गया है में उपर से और इस पर इस पर लिए घी डाल रही हूं अब हमारे चिले को परट कर दूसरी साइड से से शेखने स्टार्ट करते हैं अब हमारी गैस को आफ कर देंगे लिए चिले प्लेट में निकाल लेंगे पीजे फ्रायंट्स हमारा लास्ट चिर्ड़ा जो हमने ने उन्हें फ्रायं रैड़ी है आप देख सकते हैं कितना अ चाओ सिकाया है और कितना अच्छा कारर इसमें है इप सम्हें वह देख सकते हैं जो इतकिश्य पुंद्र दर dabei ios depends करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पॉर वाचिंग